नमस्कार आप देख रहे हैं बॉल्लिवूड गपशप आपके साथ मैं हूं कार्जो नरायन आज हम दो ऐसे फिल्मों पर बात करेंगे जो फिल्म साल की बहुल बड़ी हिट हो सकती थी लेकिन बॉक्स ओफिस पर पूरी तरह से फ्लॉप हो गए सबसे पहले बात करेंगे समराज पित्विराज की जिया समराज पित्विराज की कमाई मंगलवार को और अधिक गिर गई है 200 करोड के बजट पे बनकर तयार हुई अक्षे कुमार के फिल्म पांच दिन में 50 करोड रुपे ही कमा सकी इसके अलावा आप तो कमाई का साधन ही नहीं बचा है क्योंकि टिकेट विंडो जो है वो सीनेवा घरों में पूरी तरह से खाली हो चुके है यही नहीं सीनेवा घरों का हाल यह है कि दरशक नहीं मिलने के कारने कहीं जगों पर फिल्म के कहीं शोज भी कैंसल करने पड़े है पितिराज उहान के जिन्दीगी पर बनी इस फिल्म ने अब तक करोड रुपे कमा लिये है लेकिन अब तक जो इस पर खर्च किया गया है उसका आकड़ा यह नहीं छूपाई है इस फिल्म ने पांच दिनों में सिर्फ 48 करोड रुपे का बिजन्स किया डॉक्टर चंजर प्रकाश दिवेदी के डिरेक्शन में बनी समराथ पित्विराज ने मानुशे छिलर ने फिल्मों में डेब्यू किया अक्षे कुमार और संजिदत के लावा सोनुसू जैसे स्तारी भी फिल्म में है लेकिन ठ्रीएटर्स में ओर्डियन्स की ओक्यूपेंसी है सिर्फ 78 परसेंट यानि कि 100 सीटों में से सिर्फ 9 सीटों पर ही दर्शक देखने को मिल रहे है इस फिल्म ने ओपनिंग डे पर 10 क्रोड रुपे का बजनस किया था और अभी वार को पहले वीकेंड पर कमाई 16 क्रोड रुपे थी लेकिन अगले ही दन सोंवार को कमाई में अलग-अलग सर्किट में 50 से 60 परसेंट तक गिरावर दर्श की गई और सबसे दुखत बात ये है कि टिकेट खिड़की पर समराच पितिवराज के आगे कोई बड़ी फिल्म मौजूद नहीं थी कमल असन की विक्रम रिलीज तो हुई लेकिन इसका जोर साउथ में ज्यादा है मेजूर भी ऐसा बुजनस नहीं कर रही कि ये समराच पितिवराज को नुकसान बहुँचा सके जबकि कार्ते कारेन की भूर भी लाईया टू ने रिलीज के नौवे दिन भी 2 क्रोड रुपे का बुजनस किया है ये फिल्म बॉक्बस्टर साबित हुई है उसके कुल कमाई 156 करोड से ज्यादा हो चुकी है और अब बात अगले फिल्म के करेंगे जी हां बॉलिवुड की कंगन रनावत जिसे क्विन भी कहा जाता है अबिनेतरी कंगना जब भी कोई फिल्म करती हैं तो उसके प्रोमोशन में तावर तोड कहती हैं कि उनके फिल्म जो है वो सूपर डूपर हिट होने वाली है उनके आक्टिंग का लोहा वो मनवा चुकी है फिल्म क्विन में भी और फैशन में भी अविनेती कंगनावत की एक्षिन फिल्म धाकर ने लोगों के सासाथ फिल्म निर्माताओं की उमीदों पर भी पान ही फिर दिया अविनेता कार्टिकारन की फिल्म भूल भुलाया 2 के सामने कंगना की फिल्म धाकर बॉक्स ओफिस पर बुरी तरह से फेल हो गई होरर कमेडी फिल्म भूल बुलाया दर्शकों की पहली पसंद बन गई थी यहां तक कि कई सीनिमा घरों में धाकर की जगा भी ले ली है धाकर के बॉक्स ओफिस पर बुरी तरह सफल होने के बाद अब उम्मी जताई जा रही है के कंगनावत की अगले फिल्म तेजस की निर्माता इसे सीनिमा घरों में रिलीस करने का जोखिम लेने से बच रहे है मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो कंगना के फिल्म तेजरस की निर्माता स्फिल्म को सीनिमा घरों की बजाए सीधा एक ओवर दे टॉप प्लैट्फर्म पर रिलिस करने की प्लानिंग कर रहे हैं कंगना इन दिनों अपनी अगले फिल्म तेजरस की तयारी मेजुटी है बॉलिवूड हंगामा की एक रिपोर्ट के अनुसार इस फिल्म के निर्माता कुछ हिस्ते को फिल से शूट कर रहे हैं और साते थाकर की बुरी तरह फिल होने के बाग फिल्म को सीधे OTT पर रिलीस करने की योज़णा बना रहे हैं तो ऐसे ही फिल्मों का रिव्यू लेने के लिए आप बने रहें बॉलिवूड गपशप के साथ